Welcome to barun maths online class. मैं अपने इस चैनल पर बीटेक, बीएससी, बी फार्मेसी, नेट और गेट के वीडियो अपलोड करता हूं। आज बीएससी और बीटेक के लिए total derivative वाले टॉपिक को ही कंटिन्यू करेंगे। उसमें थ्योरेटिकल क्वेश्चन को अपन कैसे अटेम्प्ट करेंगे इसके बारे में मैं जानकारी दूंगा इस वीडियो में कि total derivative के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पिछले वीडियो में अपन कर चुके हैं, इसमें जो थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं उसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन है, if x increases at the rate of 2 centimeter per second at instant x equals to 3 centimeter and y equals to 1 centimeter, at what rate must y be changing in, in order that the function 2xy minus 3x square y shall be neither increase or not nor decrease. देखिए इसमें क्या है, ये फंक्शन x जो है टाइम के साथ चेंज हो रहा है, तो dx by dt दिया हुआ है, dx by dt जो है चेंज हो रहा है 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड से। Y कैसे चेंज हो अपने को निकालना क्या है, ये y कैसे चेंज हो ताकि ये वाला फंक्शन ना तो इंक्रीज हो ना ही डिक्रीज हो। इसको देखिए कैसे बनाएंगे सॉल्यूशन। पहले गिवन लिख लीजिए, आपको क्या क्या गिवन है। गिवन एक फंक्शन है ये u, u is a function of xy, 2xy minus 3x square y, एक ऐसा फंक्शन है जो ना तो इंक्रीज होना चाहिए ना तो डिक्रीज होना चाहिए। ठीक है, गिवन में क्या क्या है, dx by dt ये 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड के हिसाब से चेंज हो रहा है। ठीक है, किस पे, at x equals to 3 और y equals to 1 centimetre पे। ठीक है, अपने को क्या करना है, dy by dt की वैल्यू निकालना है, इसकी वैल्यू निकालना है कि y कैसे चेंज हो ताकि ये फंक्शन जो है ना तो इंक्रीज हो ना तो डिक्रीज हो। है, dy by dt की वैल्यू निकालना है अपने को, जिससे कि du by dt जो है क्या रहे, ना तो इंक्रीज हो ना तो डिक्रीज हो। बस अपने को यही करना है। ठीक है, देखिए यहाँ से फंक्शन निकाल लीजिए, फंक्शन दिया हुआ है, x जो है चेंज हो रहा है 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड के हिसाब से, किस पॉइंट पे, x equals to 3 y equals to 1 पे। अपने को निकालना है कि y किस रेट से चेंज हो ताकि ये जो फंक्शन है ये ना तो इंक्रीज हो ना ही डिक्रीज हो। ठीक है, तो अपने को ये फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे देखिए, ये अपने को दिया गया है। चलिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। देखिए यहाँ क्या करेंगे, u दिया हुआ है, u equals to two x y minus three x square y, ये अपने पास है ना। U जो है एक्स वाई का फंक्शन है और x जो है t का फंक्शन है, है ना, टाइम के ऊपर डिपेंड कर रहा है, t का फंक्शन है, y भी t का फंक्शन है। तो इसका total derivative निकालेंगे, total derivative इसका निकालेंगे। तो total derivative कैसे निकालते हैं, d u by d t equals to del u by del x d x by d t plus del u by del y d y by d t. ऐसा अपन total derivative निकालते हैं। फर्स्ट वीडियो में आपको फॉर्मूला बताया था, ये total derivative का फॉर्मूला है। अब कंडीशन के अकॉर्डिंग, जो जो कंडीशन आपको गिवन है उस कंडीशन के अकॉर्डिंग इसकी वैल्यू पुटअप करते जाइए। D u by d t change नहीं होना चाहिए, मतलब ये जीरो होगा, ठीक है, इसको जीरो रख दिया। Del u by del x निकालेंगे तो ये हो जाएगा टू वाई, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा six x y. D x by d t, d x by d t कितने चेंज हो रहा है, टू सेंटीमीटर में। Del u by del y निकालेंगे तो क्या निकलेगा यहाँ से, टू एक्स माइनस ये आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, और इसकी वैल्यू अपने को निकालना है d y by d t, इसी की वैल्यू अपने को फाइंड करना है, ठीक है ना। किस पॉइंट पे दिया हुआ है, at x equals to three y equals to one. तो वैल्यू पुटअप कर दीजिए, zero equals to x equals to three रखेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, माइनस एटीन, ये एटीन हो जाएगा और ये हो जाएगा टू प्लस टू, एक्स की वैल्यू हो गया सिक्स माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये ट्वेंटी सेवन हो गया और ये हो गया d y by d t. इसी की वैल्यू अपने को फाइंड करना है। सिक्स में से एटीन गया तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व माइनस ट्वेंटी फोर, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो ट्वेंटी फोर हो गया और इसके साथ होगा तो कितना आ जाएगा minus twenty one d y by d t, ठीक है। देखिए यहाँ y की वैल्यू पुटअप करना था, y इक्वल्स टू वन है तो मैंने यहाँ x equals to three value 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 put up कर दिया, यहाँ x की वैल्यू पुटअप कर दिया, जबकि यहाँ y की वैल्यू पुटअप करना था। Y की वैल्यू पुटअप करेंगे तो टू वन जा टू हो जाएगा, तो टू माइनस एटीन तो वही हो जाएगा sixteen, sixteen into two minus thirty two, ठीक है। इसका साइड चेंज करेंगे तो twenty one d y by d t आ जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी टू तो d y by d t किस रेट से चेंज होना चाहिए? D y by d t जो है आ, ये माइनस रहेगा, minus thirty two by twenty one centimetre per second के हिसाब से चेंज होना चाहिए। ठीक है, ये आपका आंसर आया। Y किस रेट से चेंज होना चाहिए? Minus thirty two by twenty one centimetre per second के हिसाब से चेंज होना चाहिए। यहाँ थोड़ा सा देख लीजिएगा। मेरे ख्याल से ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन था, आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चन हैं, यदि ये आपको समझ में आ गया होगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे। Thank you, thank you very much.